नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Biot Savart Law को डिस्कस करने वाले हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, ये magnetostatics का चौथा वीडियो है। इसके पहले हम लोगों ने magnetostatics में तीन वीडियोस डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखा है तो देख लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ओके, तो आज का अपना टॉपिक क्या है, Biot Savart's Law। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, इस Biot Savart Law को दो फिजिशिस्ट ने, ओके, दो फिजिशिस्ट ने मिल करके फॉर्मुलेट किया था। एक का नाम था जीन बैप्टिस्ट बायोट और एक का नाम था फेलिक्स सावर्ट। ओके, दोनों ने एक साथ मिल करके इसे फॉर्मुलेट किया, इसलिए इस लॉ का नाम दोनों फिजिशिस्ट के नाम के अकॉर्डिंग है Biot Savart Law। ओके, तो Biot Savart Law ने आखिर क्या स्टेटमेंट दिया था, थोड़ा उसे देख लेते हैं। Jean Baptiste Biot together with Felix Savart, okay, ये कुछ नहीं, ये बस एक छोटा सा डायग्राम था, discovered that the magnetic field, the magnetic field intensity of a current flowing through a wire varies inversely with distance from the wire. Okay, कह ये रहा है मेरे प्यारे व्यूअर्स कि जस्ट इमेजिन अपने पास एक वायर है ए बी, ठीक है, अब हमें पता है, अ, है ना, एक वायर है ए बी जो करंट I carry कर रहा है, और हम लोग ये जानते हैं कि करंट कैरिंग वायर जो है अपने चारों तरफ क्या करता है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। ओके, तो ये जो लॉ है Biot Savart Law, वो ये कहता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है current flowing through a wire, ठीक है, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किससे, डिस्टेंस फ्रॉम the wire पे। ओके, कहने का अर्थ है, मान लीजिए कि ये जो वायर है जो करंट I carry कर रहा है, ये अपने चारों तरफ एक फील्ड बनाया, मैग्नेटिक फील्ड, और उस फील्ड में हम लोगों ने एक पॉइंट पी कंसिडर कर लिया। ओके, तो इस पॉइंट पी पर जो मैग्नेटिक फील्ड का इंटेंसिटी होगा, ओके, वो इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है ना इस वायर से, उस पर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। वही जो है यहाँ पर जीन बैप्टिस्ट बायोट और फेलिक्स सावर्ट ने कहा है। Okay, Jean Baptiste Biot together with Felix Savart discovered that the magnetic field intensity of a current flowing through a wire varies inversely with distance from the wire. This relation is called Biot-Savart's law. तो चलिए इस रिलेशन को, अ, ये जो रिलेशन है इसको यहाँ पर रियलाइज करते हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, मान लीजिए कि अपने पास क्या है, एक वायर है ए बी जो करंट I carry कर रहा है, ठीक है, अपने पास एक वायर है ए बी जो करंट I carry कर रहा है, और हम लोग क्या करते हैं, हमारा ये जो वायर है इसको हम लोग ढेर सारे करंट, अ, माफ कीजिएगा, ढेर सारे लेंथ एलिमेंट्स में डिवाइड कर देते हैं, तोड़ देते हैं। हमारा ये जो वायर है इसको क्या करते हैं, इसको जो है, अ, जो लेंथ एलिमेंट्स होते हैं, इसको स्मॉल लेंथ एलिमेंट्स कहते हैं, स्मॉल लेंथ एलिमेंट्स elements of DL में डिवाइड कर देते हैं इस पूरे वायर को, और उनमें से एक लेंथ एलिमेंट जो है, स्मॉल लेंथ एलिमेंट, उसको हम लोग कंसिडर करते हैं। से वो जो लेंथ एलिमेंट हम लोग कंसिडर किए हैं वो ज़ीरो मतलब ओ पर है, पॉइंट ओ पर जो है हम लोगों ने एक लेंथ एलिमेंट कंसिडर किया है। और इस लेंथ एलिमेंट का, क्योंकि ये एलिमेंट है, इसका एक, इसका कुछ डायरेक्शन भी बनेगा, इसका मान लेते हैं कि इसका डायरेक्शन कुछ इधर है, ठीक है, जस्ट इमेजिन, ओके, इस डायरेक्शन में इसका डायरेक्शन है। और ये लेंथ एलिमेंट जो है, ठीक है, अ, एक मिनट एंगल को लेंगे हम लोग, ठीक है, और मान लेते हैं कि हम लोगों ने एक पॉइंट पी कंसिडर किया, ठीक है, at a distance R from point O, इस प्रकार से कि जो अपना डीएल का लेंथ है ना वो इस डिस्टेंस से, ठीक है, इस ओपी के साथ एक एंगल थीटा बना रहा है, कुछ ऐसे हम लोगों ने ये पॉइंट लिया। तो Biot Savart Law की मदद से हम लोग जो है पॉइंट पी पर इस स्मॉल लेंथ एलिमेंट के कारण, ओके, जो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ होगा वो पता कर सकते हैं। तो चलिए ऐसा मान लेते हैं कि इस पॉइंट पी पर जो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है वो डी बी है, ठीक है, और यहाँ पे ऊपर में एरो लगा है क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक है। तो Biot Savart Law के अकॉर्डिंग हमारा ये जो पॉइंट पी है इस पर जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किस पर, करंट पर, जो इस, अ, इस लेंथ एलिमेंट के थ्रू फ्लो कर रहा है। साथ ही साथ वो जो है अपना जो डिस्टेंस है पॉइंट का एलिमेंट से, लेंथ एलिमेंट से पॉइंट का जो डिस्टेंस है, ठीक है, उसके स्क्वायर पर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। साथ ही साथ करंट, अ, माफ कीजिएगा, जो लेंथ एलिमेंट है, ठीक है, उसके लेंथ पर भी डिपेंड करता है, और लेंथ एलिमेंट के डायरेक्शन और पॉइंट जो है, ठीक है, उसके डिस्टेंस के बीच जो एंगल बना है उसके साइन थीटा पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर हम लोग इन सारे फैक्टर्स को एक साथ कंबाइन करें तो हमें यहाँ देखने को मिलेगा dB proportional to I dl sine theta by R square, और इस कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी को हम लोग तोड़ स-, अ, माफ कीजिएगा, और इस प्रोपोर्शनैलिटी के सिंबल को हम लोग तोड़ सकते हैं एक कांस्टेंट लगा करके के, ओके, और यहाँ पर इस कांस्टेंट का वैल्यू वन से इक्वल नहीं होता है। यहाँ पर ये जो कांस्टेंट हम लोग ले रहे हैं के, ठीक है, जिसे हम लोग कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी कह रहे हैं, इसका वैल्यू इक्वल होता है आपका mu naught by four pi से, और आप कह सकते हो कि इसका वैल्यू होता है आपका टेन पे power minus seven weber पर एम्पियर मीटर से इक्वल होता है, ठीक है। सो फाइनली हम लोग ये कह सकते हैं कि पॉइंट पी पर जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है या इंटेंसिटी है, जो कहना चाहो, वो इससे इक्वल है, K I D L sine theta by R square, and this can also be written as mu by four pi, I D L sine theta by R square, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये चीज़ आप समझ रहे होंगे। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो म्यू नॉट है, ठीक है, जो परमिएबिलिटी है फ्री स्पेस का, इसका वैल्यू कुछ ऐसे इक्वल होता है फोर पाई इंटू टेन पे पावर माइनस सेवन से, ठीक है ना। और इसका भी जो यूनिट होगा वो ऐसे ही लिखेंगे वेबर पर एम्पियर मीटर में, ठीक है। तो जो हमारा स्ट्रेंथ है इस पॉइंट पी पर, उसका वैल्यू हमें मिला that is D B is equal to I D L, यहाँ पर mu naught by four pi भी होगा, mu naught by four pi I D L sine theta by R square. और अगर इसे वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो ये ऐसे मिलेगा D arrow B, mu naught by four pi I dot D L cross arrow R by R पर क्यूब डायरेक्ट। ऐसे यहाँ पर जो है इसे, आ, इसे पहले ऐसे भी लिख सकते हैं, D arrow B is equal to mu naught by four pi, okay, I D L cross R cap by R भी ले सकते हैं, ठीक है, आर स्क्वायर। जब आर कैप का वैल्यू रखोगे arrow R by R, arrow R by R, क्योंकि आर कैप का वैल्यू क्या होता है एरो आर बाई are, जब पुट करोगे तो यही मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका Biot Savart's Law का वेक्टर फॉर्म हो गया और ये जनरल फॉर्मूला, ठीक है। Okay, so this is what Biot Savart law is, और उसका जो एक्सप्रेशन है, Biot Savart Law का जो स्टेटमेंट है, ठीक है, ये स्टेटमेंट था। इसके अकॉर्डिंग किसी भी पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड का इंटेंसिटी होता है वो हम लोग इस फॉर्मूला से पता कर सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा, एक और चीज़, ये जो Biot Savart's Law है ये कुलम्स लॉ का एनालॉगस होता है, ठीक है ना, एनालॉगस टू कुलम्स लॉ, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जो कुलम्स लॉ था उसका एनालॉगस होता है, जैसे Ampere circuital law Gauss law का एनालॉगस होता है, उसी प्रकार से Biot Savart Law Coulomb's law का एनालॉगस होता है, ठीक है। सो ये अपना Biot Savart Law था, मैग्नेटो, magnetostatics का चौथा वीडियो। इसके बाद हम लोग जो है, अ, इसके रिगार्डिंग Biot Savart Law के रिगार्डिंग कुछ एप्लीकेशंस को डिस्कस करेंगे। अच्छा, एक और चीज़, जैसे हमें डीबी का वैल्यू क्या मिला, mu naught by four pi I D L sine theta by R square.
तो अगर हम लोग इसे इंटीग्रेट कर देंगे, है ना, ये जो पूरा लेंथ है वायर का, ठीक है, इस पूरे लेंथ के अलोंग अगर इसे इंटीग्रेट कर दे तो हमें जो है इस पूरे वायर के कारण इस पॉइंट पर कितना इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है वो पता चल जाएगा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।